हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है chart of the week video में। सबसे पहले आप सभी को Happy Diwali, दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। आज के chart of the week में हम बात करेंगे थ्री स्टॉक, और तीनों स्टॉक ऐसे हैं जिसमें चैनल ब्रेकआउट है और एक बड़ा ट्रेंड रिवर्सल भी हमें देखने को मिलता है और बड़े-बड़े टारगेट भी आ सकते हैं। बड़े मल्टीयर ब्रेकआउट से पहले बाय करने का मौका है। पहले आप निफ्टी का चार्ट देख लीजिए। यहाँ पर निफ्टी का चार्ट आप देख रहे हो कि यहाँ पर इनसाइड बार बनने के बाद इस बार फिर एक स्मॉल सी रेंज में यहाँ पर क्लोज हो गया और दिवाली के दिन पर कल यहाँ पर मुहूर्त ट्रेडिंग भी है सिक्स टू सेवन, तो वहाँ पर भी आप स्टॉक्स को बाय कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो। तो निफ्टी का चार्ट देख रहे हो तो यहाँ पे निफ्टी का चार्ट में देखिए कि ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी अठारह आठ सौ के ये लेवल क्यों है, एक बार आप डेली का चार्ट देख लीजिए। ये मैं पहले भी आपको बताया था, यहाँ पर टू हंड्रेड ई का ये सपोर्ट लेवल है, वहीं से प्राइस एक बार बाउंस किया, रिवर्स किया और ये ट्रेंड लाइन अभी तक वैलिड है। एक बार ये ट्रेंड लाइन के बाहर निकल जाएगा फिर इसमें ट्रेंड द्वारा फिर से चेंज हो सकता है। और ऊपर अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस आपका ये रहेगा यहाँ पर करीब करीब अठारह आठ सौ साठ का। इसके बाद फिर यहाँ पर ये प्राइस अगर हो सकता है कि आने वाले टाइम में, बट पहले कभी भी नहीं करना चाहिए। जैसे ये यहाँ पर आप देखिए एक यहाँ पे राउंडिंग पैटर्न बन गया और ये एक अगर ऐसे जाता है फिर ऐसे ब्रेकआउट करता है तब मार्केट में बड़ा ब्रेकआउट आ सकता है। बट हम पहले कभी भी ऐसा आइडेंटिफाई नहीं करते, ये जस्ट आपको लर्निंग के पर्पज से आपको शेयर कर रहा हूँ। और अब बात कर लेते हैं एक बार बैंक निफ्टी का चार्ट देखिए, उससे आपको और भी मार्केट का आइडिया हो जाएगा। तो बैंक निफ्टी में भी यहाँ पर इनसाइड बार बना और इस वीक काफ़ी स्मॉल से रेंज रहा। तो अभी इसमें इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा फोर्टी फोर ट्रिपल जीरो का। इस लेवल के ऊपर अगर नेक्स्ट वीक सस्टेन रहता है तो देन यहाँ पर वन थाउजेंड की रैली और देन फिर ये, तो ये ऐसे नहीं कि एकदम से चला जाएगा, ऊपर नीचे आपको मूव देखने को मिलेंगे। बैंक निफ्टी थोड़ा स्लोली स्लोली मूव करता जा रहा है। तो अब डायरेक्ट चलते हैं हमारा आज का first chart of the week. First chart of the week stock से पहले आप एक बार देखिए कि चैनल ब्रेकआउट होता क्या है और कैसे उसमें बड़ा मूव आता है। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखिए कि ये chart of the week C D S L, ये मैंने आपको कुछ वीक्स पहले दिया था जब ये यहाँ पर ब्रेकआउट आया था, इसमें करीब वन टू एट जीरो का ये लेवल का ब्रेकआउट आया था। और ये स्टॉक अभी मैंने फिर से आपको दिवाली पिक पर भी आपको इंक्लूड किया है कि कब इसको बाय करना है, कैसे। तो आप दिवाली पिक वाली अगर वीडियो नहीं देखी है तो वो जरूर जाकर देख लीजिए।
तो इसमें देखिए ये ब्रेकआउट, ये तो ये एक फॉलिंग वेज का चैनल का ब्रेकआउट था। उसके बाद इसने देखिए यहाँ पर एक रेंज सा बना दिया था। ये आप देखिए स्क्रीन को बड़ा कर रहा हूँ मैं, थोड़ा सा क्लीन करके दिखा देता हूँ अब आपको। ये देखिए ये रेंज बना दी थी और उसके बाद जैसे ही ब्रेकआउट आया काफी बड़ा मूव आया और अब इसमें मल्टी ईयर ब्रेकआउट भी ऑलरेडी आ चुका है। तो ये स्टॉक मैं आपको जस्ट लर्निंग पर्पज से दिखा रहा हूँ। ये सीडीएसएल, ये अभी ब्रेक हम chart of the week में इसको काउंट नहीं कर रहे क्योंकि ये मैंने आपको पहले ऑलरेडी ये थर्टीन हंड्रेड के लेवल पर ऑलरेडी ये शेयर कर दिया था। तो ये यहाँ पर आप दूसरी बात ये भी देखोगे ब्रेकआउट के बाद भी जैसे इसने जिसने पेशेंस रखा उसको काफी अच्छा रिटर्न मिल गया। तो आज का जो हमारा first chart of the week stock है, फर्स्ट चार्ट है DBL, Dilip Buildcon limited. इसमें आप देखिए कि एक तो यहाँ पे देखिए कि 2021 में इसका 2021 में ये 720 तक चला गया था और मंथली चार्ट देखते हो तो कभी इसका ये देखिए 2017 में 12 के पास, 1200 के पास इसका यहाँ पर इसका हाई बना था। और अभी इसमें मंथली चार्ट पर भी आप देखोगे तो इसमें काफ़ी अच्छा रिवर्सल देखने को मिल रहा है, वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पर वन टू थ्री बीच में टू वीक्स इसमें साइडवेज रहा और उसके बाद प्राइस ऊपर चलता गया। और यहाँ पे आप देखिए यहाँ पर जो चैनल ब्रेकआउट की मैं बात कर रहा था, चैनल ब्रेकआउट क्या है कि एक बड़ी एक कैंडल बनने के बाद काफ़ी अच्छा मूव आने के बाद प्राइस इस कैंडल के इनसाइड कैंडल के विद इन ही आप देखोगे कि काफ़ी कैंडल बनी और एक रेंज बन गया। ऊपर ये रेजिस्टेंस था 350, नीचे सपोर्ट 290 का, तो 290 350 के बीच में ये प्राइस रहा और इस बार क्लोजिंग आ गई 360 की। तो इस वीक अब एक्सपेक्ट है कि मोमेंटम काफ़ी अच्छा आ जाए और स्टॉप लॉस आप रखना चाहिए। स्टॉप लॉस इसमें वही है टू एट्टी नाइन्टी का क्लोजिंग बेसिस पर, या फिर अगर बिल्कुल स्मॉल स्टॉप लॉस लेना चाहते हो तो इस वीक का जो लो है 320 उसको आप एज ए स्टॉप लॉस कर सकते हो। और इसमें बट ये है कि जब ये बड़ा मूव देता है तो काफ़ी अच्छा मूव देता है, तो इसमें आप risk reward one is to two और या फिर एटलीस्ट ये आपके टारगेट रहेंगे। यहाँ पर फर्स्ट टारगेट रहना चाहिए आपका 490, देन फिर ये 700 प्लस का टारगेट। तो ये था first chart of the week stock. दूसरा हम बात करते हैं कैपलिन पॉइंट। तो कैपलिन पॉइंट का भी अब देखिए यहाँ पर इसमें वीकली चार्ट देखिए कि ये 2021, 2021 और 2000, हाँ, ये 22 में भी चलता रहा। तो 2021 में जो इसका लेवल था 950 का, यहाँ पर आपको देखिए यहाँ ये प्राइस धीरे धीरे नीचे गया, यहाँ पर भी ब्रेकआउट आ गया। इसमें 200 ईएमए के पास सपोर्ट लिया एग्जैक्टली इसने, जो हमारा स्ट्रेटजी रहती है कि 200 ईएमए के पास मोस्ट ऑफ स्टॉक्स अच्छे सपोर्ट ले लेते हैं। और उसके बाद ये देखिए यहाँ पर ब्रेकआउट भी आया। ब्रेकआउट के बाद आप देखते हो कि ये रिटेस्ट भी किया इसने, टू टाइम्स रिटेस्ट किया, डबल बॉटम बन गया यहाँ पर। और फिर से इसमें ये चैनल था, इसमें इसमें भी आप देख सकते हो ये चैनल सा बन गया था, ये बॉक्स बन गया था।
वन ज़ीरो ये करीब करीब ग्यारह सौ का लेवल और नीचे नाइन फिफ्टी। तो इसको आप चैनल भी बोल सकते हो या फिर ये बॉक्स भी बोल सकते हो। तो बॉक्स चैनल दोनों एक ही बात है। तो इसमें ब्रेकआउट आ चुका है, थोड़ा सा डिप में भी आप इसको बाय कर सकते हो और इसमें अगर आप टारगेट स्टॉप लॉस कुछ फिबोनाची की हेल्प ले सकते हो यहाँ पर। तो फर्स्ट टारगेट तो अगर बात करें तो इसमें अगर फिबोनाची कोडिंग आ चुका है, लेकिन सेकंड टारगेट रहेगा वन थ्री एट ज़ीरो का। तो इसी के अकॉर्डिंग वन थ्री एट ज़ीरो के अकॉर्डिंग बाय करें, थोड़ा डिप मिले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर यहाँ पर फिफ्टी पॉइंट का डिप मिल जाता है तो बहुत बढ़िया रहेगा, वहाँ पर एंट्री आप जरूर कर सकते हो। थर्ड स्टॉक है वेनिस रेमेडीज। ये स्टॉक में भी देखिए काफ़ी अच्छा रिवर्सल देखने को मिल रहा है। अगर वॉल्यूम की बात करें तो आपको वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है, इसमें देखिए इंक्रीज हो रहा है यहाँ पर, ये वॉल्यूम यहाँ पर प्राइस अप जा रहा है, वॉल्यूम अप जा रहा है। तो इसमें भी एक रेंज था यहाँ पर, ये 305 और नीचे था 225, करीब 100 पॉइंट की रेंज थी और धीरे धीरे ये प्राइस ऊपर चलता गया। अगर इसमें बात करें स्टॉप लॉस की तो आप रख सकते हो ये इस वीक का, अगर स्मॉल स्टॉप लॉस रखना चाहते हो तो इस वीक का जो लो था 260 के पास, वहाँ पे स्टॉप लॉस रखिए, या फिर ये जो स्विंग लो बना था 220 के पास, वो आप स्टॉप लॉस रखिए। टारगेट इसमें रहेंगे 380 का, देन फिर 590 का। तो ये बड़े ब्रेकआउट से पहले ये यहाँ पर हो सकता है कि जरूर अगर आप इसको पोजिशनली होल्ड करते हो तो ये 590 600 का लेवल आपको देखने को जरूर मिल सकता है, क्योंकि वॉल्यूम एक्टिविटीज भी देखने को मिल रही हैं और ये ट्रेंड रिवर्सल भी आपको देखने को मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ये डिस्काउंट पर स्टॉक मिल रहा है। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि तीनों स्टॉक्स में से आपको कौन सा स्टॉक बढ़िया लगा, या इसके अलावा कोई और chart of the week जिसमें मोमेंटम जल्दी आ सकता है तो वो आप कमेंट में जरूर शेयर कर सकते हो, मैं आपको उस पर रिव्यू जरूर दूंगा। और दूसरी बात आप देखिए, ये जो हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल है Trader Vishal Sharma equity F इस पर प्लीज़ आप लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन करना, जो हमारा लिंक है डिस्क्रिप्शन में, और साथ में मैंने कमेंट में लिंक पिन कर दिया हुआ है, तो लिंक पर क्लिक करके ही आप ज्वाइन करना, कहीं आप फेक चैनल में ज्वाइन मत कर जाना। तो आप एक बार चेक भी कर लीजिए लिंक पर कि आप सही चैनल पे हो या नहीं चैनल हो, कहीं फेक चैनल पर। अगर आप फेक चैनल पे हो तो आप उसमें एग्जिट हो जाओ, रिमोट रिमूव हो जाओ। तो I hope कि आज की वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। साथ में मैं डिस्क्लेमर भी शेयर कर देता हूँ कि मैं आपके साथ लर्निंग और एजुकेशन के माध्यम से वीडियो शेयर कर रहा था। आप प्लीज़ अपना एनालिसिस कीजिए, आपको कॉन्फिडेंस आए तभी एंट्री लीजिए, साथ में अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जरूर लीजिए। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ढेर सारा शेयर कर देना। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।